हिमाचल प्रदेश की चार लोकसभा और छह विधानसभा उपचुनाव को लेकर कांग्रेस पार्टी में टिकट पर मंथन जारी है। इसी को लेकर कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष प्रतिभा सिंह भी दिल्ली दौरे पर थी। दिल्ली से लौटने के बाद शिमला में मीडिया से बातचीत में प्रतिभा सिंह ने कहा कि लोकसभा चुनाव में कैंडिडेट के नाम पर चर्चा जारी है। इस दौरान उन्होंने कहा कि मंडी सीट पर विक्रमादित्य सिंह को चुनावी मैदान में उतारने को लेकर पार्टी विचार कर रही है। उन्होंने कहा कि युवा चेहरा होने का फैक्टर विक्रमादित्य सिंह के साथ भी है। हालाँकि अभी नाम फाइनल नहीं हुआ है। विक्रमादित्य सिंह के मण्डी लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने को लेकर कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने कहा कि उनके नाम पर पैनल में चर्चा हुई, हालाँकि अभी नाम तय नहीं हुआ है। उन्होंने कहा कि विक्रमादित्य सिंह के युवा होने का फैक्टर उनके पक्ष में है। मंडी से भाजपा प्रत्याशी कंगना रनौत एक युवा हैं, ऐसे में उनको टक्कर देने के लिए एक युवा नेता की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि विक्रमादित्य सिंह एक यूथ आइकन है, ऐसे में क्षेत्र का युवा भी उनके साथ जुड़ेगा। इन्हीं सब तथ्यों के आधार पर सभी ने पैनल में उनका नाम रखा है।
देखिए, अभी तो फाइनल नहीं हुआ, फाइनल नहीं हुआ, चर्चा ज़रूर हुई इस पर और सभी का सुझाव था because age factor तो है ही है। Kangana is a young girl तो she must be thirty six thirty seven और विक्रमादित्य भी चौंतीस साल के तो ज़्यादा मतलब कंपटीशन में हो तो बराबर बराबर उम्र के हो, एनर्जेटिक हो, लोगों को प्रभावित करने वाला व्यक्ति चाहिए जो अच्छा ओरेटर हो और अच्छा उसके साथ यूथ भी जुड़ता है, यूथ भी जुड़ता है और आइकॉन है वो यूथ का। सो ये सारे प्लस पॉइंट्स थे जिसकी वजह से सभी नेताओं ने ये सुझाव दिया। हालाँकि उनको ये पता है कि मैं सिटिंग मेंबर हूँ, मेरा टिकट काटना इतना आसान नहीं है, बट उन सभी का सुझाव था कि अगर हमारे लिए ये सीट मंडी की बहुत महत्वपूर्ण है जीतना, इसमें क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री जी का भी आशीर्वाद है बीजेपी के कैंडिडेट के लिए और वो भी पूरी ताकत से इस election को लड़ने जा रहे हैं, तो इसमें हमारी तरफ से भी कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। जो हमें लगे कि सबसे बेस्ट कैंडिडेट है उसको ही हमें फील, because वो भी एक सीनियर लीडर है और अच्छा रुतबा रखती है, उनका भी काफ़ी अच्छा रेपुटेशन है अपने लोगों के बीच में, तो उस पर भी चर्चा हुई है, पर अभी वो नाम तय नहीं हुआ है। कुछ का सुझाव कुछ था, कुछ था, उन्होंने सभी ने नोट किया है, सभी ने देखा है कि आपने क्या-क्या सुझाव दिए हैं, तो उन्होंने भी सर्वे करवाए होंगे, सर्वे के मुताबिक वो भी जो जिसको सही समझेंगे उसको वो सीईसी की मीटिंग तक लेके जाएंगे और सीईसी इसको डिसाइड करेगी कि कौन।
शिमला से नीरज डोगरा की रिपोर्ट।